nagpur शहर में दिन प्रतिदिन आपराधिक घटनाएं सामने आ रही है। इसी के चलते मंगलवार को वाठोड़ा परिसर में और एक हत्या की घटना सामने आई है। प्रारंभिक जांच में बताया जा रहा है कि पैसों के लेन देन को लेकर इस घटना को अंजाम दिया गया। मिली जानकारी के अनुसार मंगलवार की दोपहर को करीब 12 बजे वाठोड़ा परिसर में आतिफ असलम सत्तार नाम के एक युवक की चार युवकों द्वारा बड़ी बेरहमी से हत्या कर दी गई। इसमें मुख्य आरोपी का नाम प्रकाश कोसरे बताया गया है। लकड़ी और चाकू से वार कर इस वारदात को अंजाम दिया गया। हत्या का कारण अब तक स्पष्ट नहीं हुआ है। इस बारे में अधिक जानकारी पुलिस उपायुक्त लोहित मतानी द्वारा दी गई।
वाठोड़ा में शावर नगर बस्ती में आज दोपहर के 12 बजे एक आदमी जिसका नाम है आकिब अब्दुल सत्तार, इसकी हत्या हुई है। इसको मारने वाले 4 आरोपी हैं, जिसमें से मुख्य आरोपी का नाम है प्रकाश कोसरे, उसके साथ में 3 और आरोपी हैं। जो इसमें मारने के लिए वेपन इस्तेमाल किया गया है वो एक बड़ी लकड़ी और एक 10 इंच का चाकू का इस्तेमाल किया गया है। गर्दन पर वार करके हत्या की गई है और मारने के पीछे का कारण अभी क्लियर नहीं है और प्राथमिक कुछ पैसे के लेन देन पर यह हत्या की गई है। जो मृतक है वो ऑटो चालक है। इसके ऊपर पहले 2 गुने दाखिल हैं, एक लकड़गंज में दाखिल है 395 का और वाठोड़ा में 324 का गुना दाखिल है। इसके अलावा जो आरोपी हैं उनमें से 4 में से 3 आरोपी पर पहले से गुने दाखिल हैं।
गृहमंत्री की नगरी कहे जाने वाले नागपुर शहर में जिस तरीके से अपराध बढ़ रहे हैं उन पर रोकथाम लगाना जरूरी है। अगर इन अपराधों को रोका नहीं गया तो नागपुर शहर जल्द ही आपराधिक मामलों में पहले स्थान पर पहुंच जाएगा। कैमरा पर्सन राजकुमार मोहर के साथ दिशा हटवार, INBCN news, Nagpur.